तो त्यार है हमारी बहुत ही मज़ेदार बिरियानी इसको ज़रूर ट्राइ करें यह बहुत मज़ेगी बनती है कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब ठीक होंगे तो आज में बन रही है क्राची पिरियानी तो चले हैं देख लेते हैं इसके लिए हमें किन चीजों की जरूत हैं यहां सबसे पहले मैंने डाइस ने अच्छी तहां से वाश कर लिया मैंने यह मैं बस डॉबल स्ट्रीम राइस हैं आप अपनी मर्जे से कोई भी राइस ने जो आपको प्यानी में सूड करते हूं तो सबसे पहले ने बॉयल कर लेंगे तो यह पानी को मैंने रख दिया था इसमें वाल आ गया है अब इसमें हम खड़े मसारे डालेंगे यह में पस एक बड़ा दाजनी का टुक्रा है यह डाल देंगे चार से पांच इसमें लंग डाल देंगे जीरण डाल देंगे तिन यहाँ पर कटे ओवगे मैंने लैमन लियेह हैं यह देख लिया कि यहां पे चाइर ग्लास चाववल लिये हैं आप अपनी मज़ी से जितने आपने बनाने हो ते ले ली जगा तक्रीबन यहां पर स्टेटर साइज के ग्लास से और एक किलो के खिरीबें भाण तब इन्हें एक बार मिक्स कर देंगे तकर नाइंटी पसंट इन्हें कोग करेंगे साथ ही मैंने यह आलू पाइल होने के लिए रख दिये हैं छे आलू लिया उनको सिक दिर्म्यान से काटा है बड़े पीसिस में काटा है अब इसमें वन पिंच जो है हम फूट करें डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे इने भी 90 परसंट बॉल करेंगे तो यह देखें राइस हमाई 90 परसंट कुक होगे ने निकाल लेंगे गरम ही रहे है 8-5kg चिकन लिया आधा किलो प्यास लिया है जो न पेतीया है एक पकिड यहां पर देख स्कण आप जाखेंगे उनकों मैं बडाशि करतेंगे प्राइब नचाल लेंगे एक बाउल लेंगे और इसी प्रियानी मसाने में से वान तीपिनी स्पून मैं इसमें डाल दूगी वें टेबल स्पून है, हाफ टेबल स्पून जो है मैं इस में डाल दूंगी, प्रियारी में चिक्कन को मेनिरिय करने के लिए, हाफ टेबल बस्पून यहां बे tar s Lori भर सब्समा, यहां ठीकκα बोड़र लेnight शाफ टेबल स्पून यहां फिराड्ये लें Agre 체 इनको mix करेंगे और इन्हें टू टेवली स्पुन दही ढाल देंगे 2 टेवली स्पुन सिर्का डालेंगे इनको mix करेंगे अच्छी दाल से विश्वी चिकन डालते जाएंगे और साथ-साथ कोट करते जाएंगे से अब यह बॉइल के अब अब प्टाइटर से दिर थे यह बीस के साथ डाल देंगे अब इन्हें मिक्स कर देंगे अब इसे फ्राइ कर लेंगे इसकते हिस्पर्णी पास मिनेट पके प्रस्वाइ निकाल लेंगे अब दिक दां आप की अब कि यह बी प्रस्तों निकाल लेंगे इसी तहां से हम चिकन फ्राइब कर लेंगे इसको दोदर आप मिनिट के लिए हम फ्राइब करेंगे चार मिनिट एक चार के चार मिनिट जुशी चार पर उसी तरह बाकी कर लेंगे यहां पर 4 त 5 तेबिल स्पूर मैंने ऑईल लिया से गरम कर लिया और अब इसमे प्यास डाल देंगे और बाकी का जो आईल है वही डालूंगी जो हमें जिसमे चिकन फ्राइब किया है प्यास को फ्राइब कर लेंगे 1 तेबिल स्पून इसमे अद्रक लेसम के पेस डाल नहीं है और यहां से क्वास मिससे मुझे गाल बन प्राइब काई और कि से चर्ड्रा नहीं है जब चृए कि श्चाह अब इसके भुनाई करेंगे 3-4 मिनेट मिडियम फ्लेम पर तेखें ये फ्राय हो गया है अब इसकी आग बंद कर देंगे अब जर्दा रंग मिक्स कर लेंगे वर्टेबल स्पून यहां पर मैंने रूम टेपरेटर पर दूत लिया है आपने फीर से निकलावा दूत नहीं ल जिस ओयल में मैंने कॉर्मा तियार किया था वो मैंने इस पैन में डाल दिया है अब इसमें डालते जाएंगे के जो दुasse को सब्सक्क्राइब कि यहां पे तो इसलिए चावल जहां हो it is any layers में जाएंगे रूसी साब से आप चावल डालने दें कि कि यह वे मैंने टू टेवल स्पून इंदू ऐसमें थौरज से टाल देंगे के जड़ा रंग डालेंगे यहां थbn तोर सा अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल दें अधवाइस नहीं डालें यह जो है यह चाबनों के टेस्ट के लिए इसमें मैं इसमें जो कोर्मा त्यार किया है हमने बियानी के उसके लिए लगाएंगे इसको फेला देंगे और अगें इसपे राइस की लेड़ लगाएंगे फिर सेम ऐसे ही से मैथर से साइड लेयर दे लगा देंगे यहां पर मैं थोड़ा साँ जर्दा रंग वैसी त्रुक्र करूंगी धनिया और पदीना टूटेबली स्पून लिया था वो डाल देंगे चार से पांच हरी मिर्चे डाल देंगे अब इसको दम लगाएंगे मैंने बटर पेपर लिया और इसकी डबल एयर कर देंगे और इसके ओपर बज़ा नखेंगे तो बियानी को दम आगे अब इसे निकाल लेंगे इसे मिक्स करेंगे नीचे से चावल उठाएंगे ऐसे इनको मिक्स करते जाएंगे अब आज़ा रहे हैं हमारी बहुत ही मज़ेदार बिरियानी इसको ज़रू ट्राइ करें यह बहुत मज़े की बनती हैं अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगिए तो इसको लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वाड़ली रेसि झाल